नमस्कार, शो में आपका स्वागत है। नवीनतम घटनाक्रम में स्पेन में एक दुखद घटना घटी है, जहां वालेंसिया में एक आवासीय ऊंची इमारत विनाशकारी आग से नष्ट हो गई है। स्ट्रेट्स टाइम्स डॉट कॉम की रिपोर्ट के अनुसार आग 22 फरवरी 2024 को लगी, जिसने अपार्टमेंट की इमारत को अपनी चपेट में ले लिया और व्यापक क्षति हुई। स्पेनिश अग्निशामकों ने वीरतापूर्वक आग पर काबू पाया, लेकिन आग की गंभीरता के कारण उन्हें चुनौतियों का सामना करना पड़ा। इस घटना में एक नाबालिग और छह अग्निशामकों सहित कम से कम तेरह लोग घायल हो गए। आपातकालीन सेवाओं और क्षेत्रीय अधिकारियों द्वारा अभी तक उनकी चोटों की सीमा का खुलासा नहीं किया गया है। आग से इमारत को काफी संरचनात्मक क्षति हुई। स्पेन के टीवीई सार्वजनिक टेलीविजन ने बताया कि चौदह मंजिला इमारत में 130 से अधिक फ्लैट तेजी से कंकाल में तब्दील हो गए। हालांकि आग लगने के कारण की अभी भी जांच चल रही है। ये घटना अग्नि सुरक्षा और तैयारियों के महत्व की याद दिलाती है। हमारी संवेदनाएं इस त्रासदी से प्रभावित लोगों के साथ हैं और हम अग्निशामकों के प्रयासों की सराहना करते हैं जिन्होंने आग पर काबू पाने के लिए अपनी जान जोखिम में डाली। अधिक जानकारी और अपडेट के लिए स्ट्रेट्स टाइम्स डॉट कॉम पर जाएं।